मित्रों नमस्कार मैं हूँ आपका अपना आपका अजीज आपका कमल नंदलाल और मैं लेकर आए हूँ आप सभी के लिए हमारे नए यूट्यूब चैनल कुंडली टीवी का खाश शो आपका राशिफल इस शो के जरीए हर रोज हम आपको आपके भविशत से जूड़ी सटीक जानकारी देने की कोशिश करते हैं आज किसकी किस्मत का सितारा चंकेगा आज क्या है आपका लखी नंबर क्या है आपका लखी कलर आज आज किसका दिन बन जाएगा सुहाना और किसकी बात तो होगी पक्की और भी बहुत कोछ है आज तो आईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिलसला राशिफल का एरीज मेश राशिवालों आज आपका रवया लोगों के लेकर काफी सहनबूती पूर्ण हो सकता है जादा तर मामलों में आप पूरी गहराई में जाकर मामले को समझ पाएंगे माता और पिता के साथ संबन्नों में सुधार होने के योग बन रहे किसी दोस्त को आपकी सलहा से बड़ा फायदा भी हो सकता है आपकी मदद से साथ वाले लोगों की कोई समस्या भी खतम हो सकती है आपको यह ऐसा फैसला भी कर सकते हैं जिसका आफर दूसरों पर बढ़ सकता हो दोस्त आपसे संपर्क करते रहेंगे, आपका दामपत्य जिवन भी बहुत शुब रहने के और अच्छा रहने के योगे वाइट रहेगा आपके लिए लखी कलर और टू रहेगा लखी नंबर बात करते हैं, राशी नंबर दो, व्रिश यानि के तौरस की व्रिश राशी वालों आज स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा हो सकता है कारशेत्र में विवाद और रुकावटों का योग बन रहा है सावधान रहे हैं, इसकी मैं आपको सलहा देता हूँ आपकी भावनातमक स्थिती इंदिनों में अचानक बदल सकती है परिवार के मामले भी सुलच सकते हैं नौकरी और शिक्षा के शेत्र में आपको अच्छी सफलता मिलने की योग बन रहे है कामधन्य में भागदोर बनी रहेगी किसी अधिकारी से विवाद भी हो सकता है प्रोमोशन यहां प्रोमोशन की बातचीत शुरू हो सकती है आप ध्यान रखें कि जैसे जैसे पद यहां जिम्मेदारी बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी मेहनत और बढ़ेगी यलो रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और टू रहेगा लखी नंबर तो चलिए बात करते हैं राशी नंबर तीन मिथुन की चेमनाई मिथुन राशी वालों नौकरी पिशा लोगों को साथ काम करने वालों की मदद मिल सकती है हाला कि कुछ मामलों में आपको अधिकारियों से मदद नहीं मिल पाएगी उनकी नाराजगी का सामना भी आपको करना पड़ सकता है पुराने अधूरे मामले इन दिनों में पूरे हो सकते हैं कोई अच्छी ख़बर भी आपको मिल सकती है धनलाब के आसार बन रहे हैं इस राशी के विवाहितों के लिए आज का दिन खुशियों से भरा रह सकता है कामकाज की यूजनाएं भी बन सकती है पिंक रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और बन रहेगा लखी नमबर बात करते हैं राशी नमबर चार बात करते हैं राशी नमबर चार करक की कैंसर करक राशी वालों आज अपनी उर्जा अच्छे कामों में लगाएंगा शैक्षने कामों में आपकी रूची बढ़ सकती है आपको जीवन साथी का सयोग मिल सकता है किसी मागले काम का हिस्सा भी बन सकते हैं ओफिस में काम समय पर खतम करने पर सभी की वहवाही मिले लिया सही उजना के तहट आप अपने करियर में कुछ बदला भी ला सकते हैं दोस्तों के साथ अच्छा टाइम आप स्पेंड कर सकते हैं और मुलकात होने के योग भी बन रहे हैं पुराने दोस्तों से कोई मैतपूर्ण मामले पर बातचित भी हो सकती है औरेंज रहेगा आज के लिए आप लखी कलर और नाइन रहेगा लखी नंबर बात करते हैं राशी नंबर पाँच सिंग की यानि लियो सिंगराशी वालो आज आपका दिन फेवरेबल रहने वाला है अपनी काबलियत से सभी काम को आप सरलता पूरुवक यानि के सिंप्लिफाइड करके पूरा कर सकते हैं आपके दामपत्य जिवन में आपसे सामान जस्व उत्तम रह सकता है यानि कि mutual understanding भौग बढ़िया रहने वाली आपकी आप healthy बने रहेंगे पूरा दिन नए लोगों से मुलाकात आपके भविशे के लिए लाबतायक हो सकती है आपकी जो confidence level है उसमें भडोतरी होने वाली है आप अपने family के साथ धार्मिक यात्रा पर भी जाने की योजना बना सकते हैं higher officials से आपके संबन्द अच्छे रहेंगे और उच्च अधिकारी आपसे प्रसंद भी रहेंगे आपके विचारों को भी importance दी जाएगी आपके लिए आज का lucky color रहेगा peach और lucky number रहेगा 7 तो चलिए बात करते हैं राशी नंबर 6 कन्या यानि की वरगों की कन्या राशी वालों आज आपका दिन शानदार रहने वाला है रिष्टे दोरों का घर पर आना जाना लगा रहेगा शाम तक घर में खुशी का माहुल भी बना रहेगा आपका स्वास्ट भी फिट रहेगा लाइफ पार्टनर के लिए आज का दिन मिठास से भरा रहेगा इस राशी के स्टूडेंट्स को करियर में पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकते हैं दूसरे लोगों की मदद करने का आपको मौका भी मिल सकता है फैमिली के साथ बाच्चित करके कुछ परेशानियों को सुलजाने की कोशिश भी करेंगे ग्रीन रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और टू रहेगा लखी नमबर तो चलिए बात करते हैं राशी नमबर साथ तुला यानि कि लिबरा की तुला राशी वालों आज आपका दिन सामान में रहेगा सोचे वे जादातर काम धीरे धीरे करके पूरे होंगे आप दोस्तों के साथ किसी खास मामले पर बाच्चित कर सकते हैं आर्थिक इस्तिती में उतार चड़ाओ बना रह सकता है किसी अजनवी व्यक्ति की वज़े से आपका मूड थोड़ा खराब रह सकता है लेकिन शाम तक मूड अपने आप ठीक भी हो जाएगा घर से बाहर जाते समय बस कुछ मीठा खा कर जाए कोई बात जो पुरानी हों याद करके आप थोड़े भावख हो सकते हैं किसी अनाथाले में जाकर बच्चों को कुछ गिफ्ट करें आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा वैलिट रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और फाइफ रहेगा लखी नंबर बात करता है राशी नंबर आठ व्रिश्चिक यानि कि स्कॉर प्यों की व्रिश्चिक राशी वालों दिन आपका बढ़िया रहने वाला है आपको काम में सफलता मिल सकती है आपके मान सम्मान में बढ़ुत्री भी हो सकती है आप किसी फंक्शन में जाने की योज ना बना सकते है साथ ही वहाँ पर आपकी किसी बचपन के फ्रेंड के साथ मुलाकात हो सकती है जीवन साथ ही आपकी इमानदारी से प्रभावित हो सकता है इस राशी के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अन्य दिनों के अपिक्षा फाइदेवन रह सकता है साथ ही उनका ध्यान पढ़ाय लिखाई पर केंदरित रह सकता है माता पिता की सलहा आपके लिए लादायक हो सकती है ब्लू रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और थ्री रहेगा लखी नमबर बात करते हैं राशी नमबर 9 धनू यानि सजटेरियस की धनू राशी वालों आज के दिन लाइफ में कुछ अच्छा होने के योग बन रहे है रुके हुए कामों में आपको किसी फ्रेंड की हेल्प मिल सकती है आपको कोई बड़ी खुशकबरी भी मिल सकती है आपके पास कुछ नई जिम्मेदारियां भी आ सकती है जिन ही पूरा करने में आप सफल भी हो सकते है आप अपने करियर में सफलता से बेहत करीब होंगे ऑफिस में सहकर्मियों का पूरा आपको सपोर्ट मिलेगा कुछ नए विचार आपके दिमाग में भी आ सकते है आप कोई नई योजना बना सकते है साथ ही आप इसमें सफल भी हो सकते है ब्लेक रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और एट रहेगा लखी नंबर तो चलिए बात करता है राशी नंबर दस मकर यानि केप्र कौन की मकर राशी वालो आज आपका दिन बहुत अच्छा रहने वाला है रास्ते में किसी करीबी दोस्स से आपकी मुलाकात भी हो सकती है जिससे मिलकर आप खुश रह सकते हैं ओफिस में बहुत साब से खुश रह सकते हैं अगर आप किसी नए काम की शुरुआत करने की सोच रहें तो आगे चलकर आपको काफी फाइदा भी हो सकता है आपको अचानक कहीं से धन लाव होने की योग है लाइफ पार्टनर किसी ट्रिप पर जाने का प्लान मना सकता है बिजनस पार्टनर के साथ मिलकर किये गए कामों में आपको फायदा हो सकता है ग्रे रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर और सिक्स रहेगा लखी नमबर बात करते हैं राशी नमबर ग्यारा कुम्भ यानि क्या अक्वैरियस की कुम्भ राशी वालो आज आपका दिन ठीट ठाक रह सकता है आपकी तरक्की में थोड़ी रुकावटें आ सकती है बचना चाहिए लाइफ पार्टनर के लिए आज के दिन सामान्य बना रह सकता है सुसाइटी में किसी से आपकी अन्मन भी हो सकती है और इसी संभावना भी आपको वाद वबबाद में पढ़ने से बचना चाहिए छोटी कन्या का अशिरवाद ले, आपकी हर मुश्किल आसान होगी, हर मुश्किल दूर होगी क्रीम रहेगा, आपके लिए लखे कलर फोर रहेगा लखे नमगा बात करते हैं, बारवी राशी मीन, यानि की पैसिस की मीन राशी वालों आज आपका दिन खुशी से बढ़ा रहे सकता है ओफिस में कुछ दोस्तों के सपोर्ट से आपका प्रोजेक्ट पुरा हो सकता है समाज में आपका मान सम्मान बढ़ सकता है जो विध्यार्थी विदेश में शिक्षा घ्रण करना चाहते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत फेवरिबिल है आपको शिक्षक से पढ़ाई में मदद भी मिल सकती आप कि जो सारे टीक्चर्थ हैं आपको सपोर्ट करेंगे आज आज आप पूरे दिन खुद को तरुताजम हैसूस करते रहेंगे किसी धार्मे का आयोजन में जाने का आपको अफसर भी मिलेगा करीबी लोगों से आपसे कुछ अपिक्षाएं भी रहेंगी आप तो आज के लिए आपका लखी कलर है मरून और लखी कलर है सिक्स तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही कल आपसे फिर मुलाकात होगी आपका भविश्य बताने के लिए आपकी राशी का भविश्य बताने के लिए तब तक के लिए मुझे इजादत दीजे इस उमीद के साथ कि आपका आने वाला कल आद से कुछ बहतर हो और इसके साथ-साथ एक खास बात और, अगर आपको कोई समस्या है, कोई ऐसी परेशानी है, जिसका हल आपको नहीं मिल पा रहा है, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में, यहां वीडियो आप देख रहे हैं, उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स है, उसमें अपनी प्रॉब् तीवी, सब्सक्राइब और शेर करना, बिल्गूल भी न भूले, नमस्कार.